स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel government employees news में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि Department of Expenditure Ministry of Finance की तरफ से 28 सितंबर 2018 को entry pay के संबंध में जो ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया था उसके बारे में। हालांकि इसके बारे में पहले से ही हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन हमारे कुछ दोस्तों की शिकायत थी कि उसमें आवाज़ ठीक से नहीं आ रही है और वो ठीक से नहीं सुन पा रहे हैं, तो इसके लिए हम ये वीडियो दोबारा से आपके लिए लेकर आए हैं। उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को देखने के बाद में आपकी कोई शिकायत नहीं रहेगी और आपके जो सारे डाउट्स हैं वो भी क्लियर हो जाएंगे और आपको एक नई जानकारी यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, आप बने रहिए इस वीडियो के साथ, वीडियो को पूरा देखिए। सूचना अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें जिससे उन तक ये खबर पहुंच सके और यदि वो भी इस परेशानी से ग्रसित हैं या फिर उन्हें entry pay का लाभ नहीं मिला है तो उनको भी entry pay का लाभ मिल सके। और ऐसी ही लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स को यदि आप सबसे पहले देखना चाहते हैं और हर एक खबर से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को आप जरूर प्रेस करें, जिससे हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो दोस्तों, आइए अब शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले हम कुछ बात आपको बताना चाहेंगे कि ये जो मामला है वो सिक्स pay commission से जुड़ा हुआ है कि यदि किसी भी केंद्रीय कर्मचारी का या तो रिक्रूटमेंट हुआ है या फिर उसका प्रमोशन सिक्स pay commission का जो पीरियड है 1 जनवरी 2006 से लेकर 31 दिसंबर 2015 के बीच में, तो उनके लिए ये खबर काफ़ी फ़ायदेमंद है। यदि उनका इस पीरियड के बीच में प्रमोशन हुआ है तो उनके लिए काफ़ी बड़ा फ़ायदा यहाँ पर मिलने वाला है। तो दोस्तों, जैसे कि सिक्स pay commission में क्या था ना कि सरकार ने ग्रेड पे सिस्टम को लागू किया था और उसमें हर एक ग्रेड पे के लिए एक नया पे बैंड था और उस पे बैंड में जो उनकी एक पे फिक्स की थी कि हर एक ग्रेड पे के लिए उस पे बैंड में एक entry pay रहेगी, तो वो ग्रेड पे के संबंध में जो entry pay थी उसका भुगतान एक केंद्रीय कर्मचारी को किया जाता था यदि वो सरकारी नौकरी ज्वाइन करता था उस कंडीशन में। लेकिन हुआ क्या ना कि जब pay commission लागू हो गया और लागू होने के बाद में जो सिक्स pay commission के जो रूल थे वो ऐसे थे कि यदि कोई कर्मचारी का प्रमोशन होता है किसी निम्न पोस्ट से हायर पोस्ट में, तो उस समय पर उसे पे फिक्सेशन में entry pay का लाभ नहीं दिया जा रहा था और उसकी जो पे है वो सीनियर होने के बाद में भी काफ़ी कम लेवल पर फिक्स हो रही थी। तो इसमें उन्होंने जिक्र किया है कि जो सिक्स pay commission का रूल नंबर सेवन ए है और रूल नंबर थर्टीन ए जो कि रिवाइज pay rules 2008 था सिक्स pay commission का, उनके अकॉर्डिंग फिक्स की जाती थी। तो हम यहाँ पर वो बता देते हैं कि रूल नंबर जो थर्टीन है और रूल नंबर सेवन ए जो है सिक्स pay commission का वो क्या है। तो दोस्तों, ये जो आपके सामने देख रहे हैं ये यहाँ पे से जो सिक्स pay commission के जो रिवाइज pay rules हैं वो आपके सामने हैं। तो इसमें क्या होना होता था कि यदि pay fixation of pay on promotion on और आफ्टर वन वन सिक्स, कि यदि एक एक छः के बाद में किसी केंद्रीय कर्मचारी का प्रमोशन होता है तो उसे किस तरीके से पे फिक्सेशन उसका किया जाएगा। तो उस मामले में यदि किसी केंद्रीय कर्मचारी का प्रमोशन हो गया तो उसको उसकी जो पुरानी पोस्ट में जो बेसिक थी, यानी pay in pay band grade pay जो एग्जिस्टिंग ग्रेड पे है उसका तीन परसेंट उसे इनके एक इंक्रीमेंट दिया जाता था। और इंक्रीमेंट देने के बाद में जो वैल्यू आती थी वो फिक्स की जाती थी उसकी बेसिक सैलरी यानी बेसिक पे, और साथ में ही जो नई उसकी पे ग्रेड पे है उसका लाभ उसे दिया जाता था उस कंडीशन में। और यदि जो कैलकुलेशन करने के बाद में उस एम्प्लॉय की या फिर उस कर्मचारी की जो पे है उस पे बैंड के मिनिमम से कम है, यानी पे बैंड मान लो कि 9300 से लेकर 34400 तक चलता है, तो यदि उसकी जो बेसिक पे है मान लो यदि तिरानवे सौ रुपये से कम होती है तो उसकी जो बेसिक पे है वो 9300 फिक्स की जाती थी। यदि चाहे वो केंद्रीय कर्मचारी बयालीस सौ ग्रेड में प्रमोशन हो रहा हो उसका, चाहे छियालीस सौ में हो रहा हो, चाहे अड़तालीस सौ में हो रहा हो, लेकिन उसकी फिक्स की जाती थी 9300, जो कि काफ़ी कम थी। और हर एक जो ग्रेड पे है, मान लो कि अड़तालीस सौ ग्रेड पे है, उसकी बेसिक पे तीन हज़ार तीन सौ पचास थी। ऐसे जो छियालीस सौ वाले हैं उनकी यदि डायरेक्ट भर्ती होती थी तो उनकी जो बेसिक सैलरी लगभग बारह हज़ार प्लस बनती थी, लेकिन जो प्रमोटी कैंडिडेट हैं उनकी बेसिक पे फिक्स कर दी जाती थी नौ हज़ार तीन सौ रुपये पर। तो यहाँ पर उन्हें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा था। तो उसके बाद में ये काफ़ी एनोमली बनी थी। एनोमली होने के बाद में सरकार ने ये फैसला लिया कि जिन पोस्टों में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का प्रोविजन है, यानी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट आता है, तो उस कंडीशन में जो सीनियर एम्प्लॉयज हैं, जैसे ही कोई डायरेक्ट भर्ती होती है उस पोस्ट के लिए, तो सीनियर्स की भी जो पे है वो डायरेक्ट रिक्रूट के बराबर कर दी जाती थे। तो वहाँ पर उन्हें उस entry pay का लाभ मिल जाता था, लेकिन उसके लिए उन्हें इंतजार करना होता था नई भर्ती होने का। जब तक नई भर्ती नहीं होती थी उन एम्प्लॉयज को, चाहे वो कितने भी सीनियर हों, उन्हें काफ़ी वित्तीय नुकसान यहाँ पर उठाना पड़ रहा था। और उसके बाद में ये जो मामला था वो काफ़ी लंबा चला, ये कैट में भी गया। कैट ने यहाँ पर कर्मचारियों के फेवर में फैसला दिया था। फिर कैट के बाद में ये मामला चला गया था हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने कर्मचारियों की जो मांग थी उसको रद्द कर दिया था और सरकार के फेवर में फैसला दिया था। उसके बाद में ये जो मामला था वो चला गया था कि सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि जो कर्मचारी हैं, यदि किसी कैडर में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का प्रोविजन नहीं है तो भी उन्हें entry pay का लाभ यहाँ पर दिया जाना चाहिए, क्योंकि हर एक जो आदमी है वो समान काम कर रहा है और उसके फिर सैलरी क्यों कम मिलनी चाहिए, उसके जो जूनियर हैं या फिर जो आदमी सेम पोस्ट में काम कर रहा है तो कम से कम उसे यहाँ पर entry pay का लाभ दिया जाए। क्योंकि फिफ्थ pay commission में भी ऐसा था कि यदि कोई कर्मचारी है या अधिकारी है उसका निम्न पोस्ट पोस्ट से उच्च पोस्ट पर यदि हायर पोस्ट में यदि उसका प्रमोशन होता है तो उसे उस पोस्ट के लिए जो मिनिमम entry pay है वो दी जाएगी। लेकिन सिक्स pay commission में ऐसा नहीं था और इसकी वजह से ये एनोमली काफ़ी बढ़ गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने फिर कर्मचारियों के फेवर में फैसला दिया और फैसला देने के बाद में अब ये आदेश भी वित्त मंत्रालय की तरफ से जारी किया गया है। लेकिन ये फैसला आने में लगभग यहाँ पर आप देख लीजिए कि 12 साल का समय लग चुका है, क्योंकि सिक्स pay commission का पीरियड इकतीस दिसंबर 2015 को भी खत्म हो चुका है। लेकिन सरकार ने अब यहाँ पर आदेश दिया है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए जैसी ये कहावत है वो अब सार्थक होती दिख रही है। और यहाँ पर ऐसे सभी कर्मचारी जिनका कि खासतौर से प्रमोशन हुआ है एक जनवरी 2006 से पहले और या फिर एक जनवरी 2006 के बाद में भी, उनको यहाँ पर entry pay का लाभ दिया जाएगा। चाहे आप किसी भी पोस्ट से आपका प्रमोशन यदि हायर पोस्ट में हुआ है, यदि आपको entry pay का लाभ नहीं मिला था उस समय पर, तो यहाँ पर आपको बड़ा फायदा होने वाला है। और आपको अब जो मिनिमम पे जिस पोस्ट के लिए आपका प्रमोशन हुआ है, अपना का रिक्रूटमेंट हुआ है, उस पोस्ट का entry pay यहाँ पर आपको दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो पैरा नंबर एट है वो इस आदेश का काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि the president is pleased to decide that in respect of the those post where entry pay for direct recruits appointed on or after 116 as per the section section 2 of the becomes applicable by virtue of the provision of the element of direct recruitment in the relevant recruitment rules. The pay of central government employees who were appointed to such post prior to 116 and whose pay as fixed in the revised pay structure under rule 7 thereof as on 116 turns out to be lower than the prescribed entry pay for direct recruits of that, that post shall not less shall not be less than such entry pay with effect from 116। तो ऐसे भी जो कर्मचारी जो कि एक एक सिक्स दो छः से पहले भर्ती हुए हैं लेकिन उनकी पे entry pay से कम है, तो उनको भी यहाँ पर entry pay का लाभ दिया जाएगा एक जनवरी 2006 से ही। उसके बाद में जो दूसरा पैरा यहाँ पर है कि likewise the pay of central government employees who were appointed to such post by way of promotion on or after 116 and whose pay as fixed under rule 13 of CCS revised pay rules 2008 happens to be lower than the said entry pay shall also not be less than such entry pay from the date of their promotion taking place on or after 116। साथ में ही ऐसे जो केंद्रीय कर्मचारी जिनका कि सिक्स pay commission के अंतर्गत किसी पोस्ट के लिए प्रमोशन हुआ है और उनको entry pay का लाभ नहीं दिया गया है और उनकी जो पे है, जैसे हमने पहले बताई आपको C C S revise pay rules rule number thirteen दो हज़ार आठ के अंतर्गत फिक्स की थी, तो उनकी भी जो पे है यदि entry pay से कम है तो उन्हें भी यहाँ पर entry pay का लाभ दिया जाएगा। तो इनको भी यानी ऐसे सभी केंद्रीय कर्मचारी जिनका कि प्रमोशन एक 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 जनवरी दो हज़ार छः के बाद में हुआ है और उनको entry pay का लाभ नहीं दिया गया है, तो उनको भी जिस पोस्ट से यानी जिस सॉरी जिस तारीख से उनका प्रमोशन उस पोस्ट के लिए हुआ है उस डेट से उन्हें entry pay का लाभ यहाँ पर दिया जाएगा। तो इसका फ़ायदा सभी जो प्रभावित कर्मचारी हैं उनकी पे में भी होगा, pension में भी होगा और काफ़ी अच्छा मोटा खासा एरिया यहाँ पर उनको मिलने वाला है, क्योंकि जो पहले वाले हैं उन्हें पहले से ही नियम लागू रहेगा और जो बाद वाले हैं जिस डेट से उनका प्रमोशन हायर पोस्ट के लिए हुआ है उस डेट से उन्हें entry pay का लाभ दिया जाएगा। तो उनको भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा एरियर मिलने वाला है और ये एरियर उन्हें सारे जो allowances उनके साथ में मिलेगा और जल्दी ही इसके बारे में डीओपीटी की तरफ से आदेश भी जारी कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी खबर यहाँ पर लाखों केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए निकल के आई है, क्योंकि जो रिटायर्ड हो चुके हैं उनको भी पेंशनरी बेनिफिट्स में यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है कि उनकी pension भी रिवाइज होगी, उनके सारे जो लास्ट एलिमेंट्स हैं वो भी रिवाइज होंगे, बेसिक रिवाइज होगी तो सारे बेनिफिट्स भी उनके रिवाइज होने वाले हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो खबर आपको दी गई है आपके फ़ायदे की रही होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि क्या है ये पूरा ऑफिस मेमोरेंडम। तो खबर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर दें जिससे वो भी इसके बारे में जान सकें। और ऐसे ही लेटेस्ट और ऑथेंटिक ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले देखने के लिए और अपडेटेड रहने के लिए आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे नहीं साथ में सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा और आप वीडियो देख पाएंगे। तो एक बार फिर से आप सभी को हमारा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।